ये जो hair conditioner इस वक्त मेरे हाथ में है वो बाहर का hair conditioner है। अब आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक करें और फिर मैं आपको बताऊंगी कि बिल्कुल इसी कंसिस्टेंसी जैसा hair conditioner आप घर पे कैसे बना सकते हैं। अब आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। अब जो नेक्स्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो है homemade hair conditioner. अब ये आप देख सकते हैं, ये है homemade hair conditioner. बिल्कुल वैसी ही कंसिस्टेंसी है इसकी जैसे अभी मैंने आपको बाहर का hair conditioner दिखाया। Conditioner अप्रॉक्सीमेटली आप पाँच सौ छः सौ तक का लेते हैं, बट घर में ये बीस से तीस रुपए का, ट्वेंटी टू थर्टी रुपीज़ में आपका hair conditioner तैयार हो जाएगा और वो भी पाँच मिनट के अंदर अंदर। चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपने लेना है टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर। आप एक टेबल स्पून भी ले सकते हैं अगर आप एक बार के वॉश के लिए, एक बंदे के लिए बना रहे हैं, एक पर्सन के लिए, तो हाफ़ टेबल स्पून भी आपका इनफ होगा। कॉर्नफ्लोर आपके हेयर से ऑयल को एब्जॉर्ब करता है, इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करके आपके हेयर स्कैल्प को और आपके हेयर्स को सॉफ्ट करता है। वही वाली प्रॉपर्टीज़ आपको प्रोवाइड करता है जो बाहर का hair conditioner आपको प्रोवाइड करता है, वो भी बिल्कुल विदाउट केमिकल। बाहर का hair conditioner आपके हेयर्स को डैमेज कर सकता है अगर आप उसको ज़्यादा यूज़ करें, बट ये वाला hair conditioner आपके बालों को, आपकी स्कैल्प को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेगा। उसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा पानी मिलाना है, क्वार्टर कप या उससे भी थोड़ा कम पानी मिलाना है। उसके बाद आपने एक पैन लेना है, पैन में आपने हाफ़ कप या हाफ़ से थोड़ा सा ज़्यादा कप आपने इसमें वाटर ऐड करना है और जो मिक्सचर हमने बनाया था पानी और कॉर्नफ्लोर का, वो आपने ऐड करना है। उसके बाद आपने इसको स्टिर करना है, चम्मच की मदद से इसको हिलाना है ताकि जो मिक्सचर है वाटर में पूरी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद आपने इसको लो फ्लेम पे रखना है और जब तक आपने इसको फ्लेम पे रखना है, स्पून की मदद से कंटिन्यूसली आपने इसको मिक्स करना है जब तक कि ये थिकर ना हो जाए, इसकी कंसिस्टेंसी थिक ना हो जाए, गाढ़ी ना हो जाए। क्योंकि अगर आप इसको मिक्स नहीं करेंगे तो एक जगह पे जब ये इसका फ्लेम जहाँ पे ज़्यादा लगेगा वहाँ पर इसके लम्प्स बन जाएंगे, गुठलियाँ बन जाएंगी और आपके मिक्सचर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी सही नहीं आएगी। तो कंटिन्यूसली आपने इसको मिक्स करते जाना है जब तक आपने इसको फ्लेम पे रखना है। अब ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी नॉर्मल हो गई है, बराबर हो गई है, कहीं से भी कोई लम्प्स नहीं बने हुए हैं। उसके बाद आपने इसको ठंडा करना है, गरम नहीं, गरम में कोई चीज़ आपने इसमें मिक्स नहीं करनी। पहले आपने इसको ठंडा करना है, फिर उसके बाद आपने इसको मिक्सिंग बोल में डालना है।
जो भी आपने मिक्सचर बनाया था ये मैंने मिक्सिंग बोल में डाल दिया, ठंडा हो चुका है। अब उसके बाद आ, हम इसमें ऐड करेंगे one tablespoon aloe vera gel और प्रेफरेबली आप इसमें market based aloe vera gel add कीजिएगा। एलोवेरा जेल ऐड करने के बाद आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। उसके बाद हमने ऐड करना है यहाँ पे विटामिन ई का कैप्सूल। एवियन के कैप्सूल भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं या कोई भी विटामिन ई के ऑयल आपके घर में जो भी अवेलेबल है आप वो डालकर मिक्स करें। और जस्ट थ्री चीज़ों के साथ ये आपका थ्री इंग्रेडिएंट्स के साथ आपका hair conditioner तैयार हो गया है। I hope आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और यूज़ करने के बाद अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।